हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की इस weekly forex forecast video में। तो फ्रेंड्स, आज की इस weekly forecast वीडियो में हम हर वीक की तरह इस वीक भी तीन मेजर करेंसी पेयर के बारे में इजी टेक्निकल एनालाइज करेंगे और समझेंगे इस वीक में हम यूरो यूएसडी, GBP USD और यूएसडी जेपीवाई करेंसी पेयर में किस तरीके से एक इजी एनालाइज कर सकते हैं और वन डे के टाइम फ्रेम एंड 4 our के टाइम फ्रेम में हमें किस तरीके का सेटअप देखने को मिल रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यूरो यूएसडी करेंसी पेयर में एनालाइज करेंगे वन डे के टाइम फ्रेम में। दोस्तों, इस वीक एनालाइज करने से पहले हम प्रीवियस वीक के एनालाइज के बारे में भी समझेंगे। प्रीवियस वीक यूरो यूएसडी में हमारा क्या एनालाइज रहा और यूरो यूएसडी ने किस तरीके से परफॉर्म किया है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने वन डे का टाइम फ्रेम ओपन कर लिया है यूरो यूएसडी करेंसी पेयर में। सबसे पहले हम जानेंगे प्रीवियस वीक हमारा क्या एनालाइज रहा। तो प्रीवियस वीक दोस्तों हमने एक सिंपल पैरालाइज चैनल यहाँ पर ड्रॉ किया है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा है तो आपको याद होगा हमने सिंपल यहाँ पे क्या किया, एक पैरालाइज चैनल को यहाँ पे ड्रॉ किया है कुछ इस तरीके से। और हमने यहाँ पे देखा हमारे पैरालाइज चैनल को यूरो यूएसडी ने काफी अच्छे से रिस्पेक्ट किया है वन डे के टाइम फ्रेम में। यहाँ पे हमने देखा मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लिया और इस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा था यूरो यूएसडी। और हमने यहाँ पे एक इजी एनालाइज किया था। हमने यहाँ पे देखा अब यूरो यूएसडी के लिए ये एक सपोर्ट लेवल हो सकता है, तो यूरो यूएसडी इस लेवल को सपोर्ट लेने आ सकता है। फाइनली यूरो यूएसडी इस लेवल को सपोर्ट लेने आया और यहाँ पे हमारा व्यू था बाइंग की तरफ। अगर यूरो यूएसडी यहाँ से सपोर्ट लेगा तो हम यहाँ से बाइंग की तरफ देखेंगे और इस लेवल के आसपास यहाँ पे हम टारगेट देखेंगे। और फाइनली दोस्तों आप देखिए इस लेवल का यूरो यूएसडी ने सपोर्ट लिया और यहाँ पे हमारे टारगेट को अचीव कर दिया। तो यहाँ पे हमारा सिंपल एनालाइज था प्रीवियस वीक वन डे के टाइम फ्रेम में। चलिए हम चलते हैं 4 आवर के टाइम फ्रेम में ताकि और अच्छे से हम समझ पाए। देखिए अगर हम 4 आवर के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो यहाँ से आप और भी अच्छे से यहाँ से समझ पाएंगे। सिंपल एनालाइज था फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए ये हमारे पैरालाइज चैनल का अपर लाइन है और ये लोअर लाइन यहाँ पे आपको नजर आएगा। ठीक है, यहाँ पे हमने क्या किया था, इस लेवल के आसपास जब यूरो यूएसडी ट्रेड कर रहा था उसी टाइम पे हमने बोला था इस लेवल के आसपास यूरो यूएसडी सपोर्ट लेने आ सकता है। देखिए यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन भी यहाँ पे ड्रॉ हो रही है, 0.95637 के लेवल का सपोर्ट ले सकता है। और यहाँ से अगर हमें यूरो यूएसडी सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है तो हमें बाइंग की तरफ देखना चाहिए और इस लेवल के आसपास हमें टारगेट देना चाहिए। ठीक है, तो फाइनली दोस्तों आप देखिए हमारे टारगेट के लेवल के आसपास ही यूरो यूएसडी ट्रेड करता हुआ आपको नजर आएगा। अभी फ्रेंड्स इस वीक में हम यूरो यूएसडी में किस तरीके से एक एनालाइज कर सकते हैं, तो देखिए अभी हम जो हमारा पैरालाइज चैनल है, अभी हम पैरालाइज चैनल के अंदर ही ट्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है फ्रेंड्स। देखिए इस लेवल का सपोर्ट लेने के बाद अगेन इस लेवल के आसपास यूरो यूएसडी ट्रेड कर रहा है। अभी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो देखिए ये वाला level previous time euro USD ने इस लेवल को सपोर्ट लिया है। यहाँ पे देखिए तो सपोर्ट लिया है, सपोर्ट लिया है, सपोर्ट लिया है और अगेन यहाँ से रेजिस्टेंस लेता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ से दोस्तों इस लेवल को अगेन यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद फिर से यहाँ से यूरो यूएसडी हो सकता है मे बी फॉल वगैरह करे। अगर यहाँ से हमें फॉल करता हुआ नजर आता है यूरो यूएसडी तो अगेन हमें इसी लेवल का टारगेट देना है जो हमारा प्रीवियस सपोर्ट था। प्रीवियस यूरो यूएसडी ने इस लेवल को सपोर्ट लिया था, इसी लेवल का यहाँ पे हमें टारगेट देना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ से बाइंग की, क्या हम यहाँ से बाइंग की तरफ देख सकते हैं? दोस्तों अगर आप बाइंग की तरफ देख रहे हैं यूरो यूएसडी में तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए इस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट का। जैसे ही इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ से रिट्रेस करने आए, इसके बाद आप बाइंग की तरफ देखें और टारगेट आप इस लेवल के आसपास दें। यहाँ पे हमारे पैरालाइज चैनल का रेजिस्टेंस लाइन है, इसी लाइन का हम यहाँ से टारगेट दे सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे अगर हम इसी लेवल को एक्सटेंड करते हैं, देखिए प्रीवियस टाइम यूरो यूएसडी ने इस लेवल को रेजिस्टेंस लिया है, तो इसी लेवल को हम कुछ इस तरीके से एक्सटेंड कर देंगे तो हमें यहाँ पे क्या समझ आता है, यहाँ पे हमें समझ आता है ये वाला लेवल देखिए हमारी पैरालाइज चैनल का एक रेजिस्टेंस लेवल भी है, साथ ही साथ प्रीवियस टाइम यूरो यूएसडी ने इस लेवल को रेजिस्टेंस की तरह यहाँ से रिएक्ट भी किया है। तो ये वाला लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है यूरो यूएसडी के लिए। तो यहाँ पे हमें किस तरीके से एनालाइज कर सकते हैं, I hope आप अच्छे से समझ पाए होंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे रिजेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, इस लेवल के रिजेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, इसलिए आपको फर्स्ट टाइम ब्रेकआउट पे ट्रेड नहीं करना चाहिए। सेकंड टाइम जैसे ही रिट्रेस करने आए इसके बाद आपको यहाँ से बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखे तभी आपको यहाँ से बाइंग की तरफ देखना चाहिए। देखिए हम एक्स्ट्रा कंफर्मेशन अगर यहाँ से हम फिबोनाची को लेंगे, देखिए ये हाई टू लो, ठीक है, ये वाला हाई और टू लो, अगर फिबोनाची को यहाँ पर ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे हमें फिबोनाची के लेवल्स भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। कौन सा लेवल है, देखिए 0.5% का फिबोनाची का लेवल्स भी यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ से मार्केट रिजेक्शन वगैरह करे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस वीक में यूरो यूएसडी करेंसी पेयर में एक इजी टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम समझ लेते हैं GBP USD में 4 आवर के टाइम फ्रेम में हम किस तरीके से इस वीक में एनालाइज कर सकते हैं और पिछले वीक का हमारा क्या एनालाइज था। तो दोस्तों सबसे पहले जानेंगे पिछले वीक का हमारा क्या एनालाइज था। सिंपल एनालाइज था फ्रेंड्स। यहाँ से अगर हम देखेंगे तो देखिए हमने क्या किया था, एक यहाँ से रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर ड्रॉ किया था कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल यहाँ पर ड्रॉ किया था। हमने यहाँ पे देखा यूरो यूएसडी अगर यहाँ से सपोर्ट लेता है तो यहाँ से हमें बाइंग में देखने को मिल सकता है, लेकिन फाइनली यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ से GBP USD में एक पैनिक सेलिंग हमें यहाँ पे देखने को मिली। इस लेवल को सपोर्ट ही नहीं लिया है, इस लेवल को ब्रेक डाउन करते हुए बिग रेड कैंडल्स बना दी। इसके बाद यहाँ से देखिए रिकवर किया और हमारा जो टारगेट था इस लेवल का, ठीक है, जो ड्राइंग भी आप देख सकते हैं, ड्राइंग बनी हुई है प्रीवियस वीक की, तो यहाँ पे हमारा टारगेट था इस लेवल के आसपास GBP USD retrace करने आ सकता है। अगर यहाँ रिट्रेस करने आया तो फिर यहाँ से अगेन फॉल वगैरह कर सकता है। तो इस तरीके से प्रीवियस वीक हमारा एक इजी एनालाइज था। अभी इस वीक में हम क्या एनालाइज कर सकते हैं, तो सिंपल एनालाइज है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके से देखिए GBP USD ने क्या किया, यहाँ से फॉल किया इस लेवल के आसपास, इस लेवल के आसपास रिट्रेस कर सकता है और यहाँ से अगेन फॉल वगैरह कर सकता है इस लेवल के आसपास, ठीक है। अब बात करते हैं ये वाला लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ से आपको समझ में आ गया हम क्या करेंगे, सिंपल हाई टू लो यहाँ से फिबोनाची को मार्क कर देंगे तो यहाँ से हमें फिबोनाची का एक लेवल देखने को मिलेगा 0.61% का लेवल। कौन सा है, 0.61% का एक फिबोनाची का रिट्रेसमेंट लेवल हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस लेवल से हो सकता है GBP USD rejection वगैरह करे। अगर यहाँ से रिजेक्शन हमें देखने को मिलता है, रेजिस्टेंस लेता हुआ देखने को मिलता है, तो अगेन हमें इस लेवल के आसपास GBP USD देखने को मिल सकता है। अगर आप बाइंग की तरफ देख रहे हैं तो देखिए आपको इस लेवल का ब्रेकआउट के वेट करना चाहिए। ब्रेकआउट के बाद रिट्रेस के साथ यहाँ पे हमें कोई बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिले तभी हमें यहाँ से बाइंग की तरफ देखना चाहिए। और यहाँ पे टारगेट की बात करें तो फ्रेंड्स इस लेवल के आसपास आपको टारगेट देना चाहिए। देखिए प्रीवियस टाइम GBP USD ने इस लेवल को सपोर्ट लिया है तो अगेन इस लेवल को रेजिस्टेंस ले सकता है। लेवल कौन सा है तो यहाँ पे हम देखेंगे 1.14482 का लेवल हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से इस वीक में हम GBP USD में एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम यहाँ से USD JPY currency pair के बारे में समझ लेते हैं इस वीक हम किस तरीके से एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम समझने वाले हैं प्रीवियस वीक का हमारा क्या एनालाइज था और USD JPY ने किस तरीके से परफॉर्म किया है। प्रीवियस वीक एक सिंपल एनालाइज था। देखिए सबसे पहले हमने एक रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर ड्रॉ किया था कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे हमारा एनालाइज था। देखिए USD JPY ने काफी अच्छा फॉल किया है, इसके बाद यहाँ से रिकवरी आ रही है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए इस लेवल के आसपास जब ट्रेड कर रहा था USD JPY previous week, उस टाइम पे सिंपल एनालाइज था हमारा। हो सकता है USD JPY इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करे और ब्रेकआउट के बाद यहाँ से अगर रिट्रेस करने आता है तो हमें बाइंग की तरफ ही देखना चाहिए और फर्स्ट टारगेट हमें इस लेवल का देना चाहिए, क्योंकि ये वाला लेवल USD JPY के लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इस लेवल को प्रीवियस टाइम काफी अच्छे से USD JPY ने रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया और अगेन रेजिस्टेंस ले सकता है। सेकंड व्यू था, अगर इस लेवल का, इस रेजिस्टेंस का USD JPY face करता है, रेजिस्टेंस लेता है, तो फिर हमें सेलिंग की तरफ देखना है और इस लेवल का टारगेट देना है ये वाला लेवल जो सपोर्ट यहाँ से हमने ड्रॉ किया था। तो कुछ इस तरीके से यहाँ से प्रीवियस वीक हमारा एक इजी एनालाइज था। अब यहाँ पे चार्ट को जूम करके देखेंगे, देखिए यहाँ पे आप अच्छे से ध्यान दीजिए, इस लेवल का ब्रेकआउट, ब्रेकआउट के बाद रिट्रेस, रिट्रेस के बाद देखिए यहाँ से इजीली हमारा टारगेट अचीव हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे इस वीक हम किस तरीके से एनालाइज कर सकते हैं USD JPY में। दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है, जो प्रीवियस हमारा रेजिस्टेंस लेवल था इसी लेवल को एक्सटेंड कर देंगे कुछ इस तरीके से। सेकंड, यहाँ पे हमारा जो सपोर्ट लेवल था इसी लेवल को कुछ इस तरीके से हम थोड़ा इस लेवल के आसपास लेके आएंगे और इस लेवल को कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हम ड्रॉ कर देंगे, इसको छोटा कर देंगे इस लेवल के आसपास। अभी हमने यहाँ पे देखिए एक यहाँ से सपोर्ट लेवल और एक रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है। अभी हमारे इस सपोर्ट और रेजिस्टेंस को मल्टीपल टाइम यहाँ से USD JPY ने सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया। यहाँ पे हमें क्या समझ आता है, हमें समझ आता है USD JPY इस रेंज के फंसा हुआ है। तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है, अगर इस रेंज का ब्रेकआउट होता है और यहाँ से ब्रेकआउट के साथ यहाँ से रिट्रेस करने आता है, यहाँ से हमें बाइंग की तरफ कोई सिग्नल मिलता है, बाइंग की कोई अपॉर्चुनिटी यहाँ से दिखती है, तो हमें बाइंग की तरफ जाना चाहिए। बात करते हैं सेलिंग की, तो सिंपल है दोस्तों, जब तक इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन ना हो, ध्यान दीजिए, इस सपोर्ट लेवल का जब तक ब्रेकडाउन ना हो तब तक हमें सेलिंग की तरफ नहीं देखना चाहिए। अगर यहाँ से ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलता है तो यहाँ पे हम इस लेवल का टारगेट दे सकते हैं। कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स आप USD JPY में भी एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। यहाँ पे हमने एक सिंपल एनालाइज किया, कुछ इस तरीके से दोस्तों आप इस वीक में USD JPY में एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। तो I hope आप अच्छे से समझ पाए होंगे इस वीक में यूरो यूएसडी, GBP USD और USD JPY में हम किस तरीके से एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है, एनालाइज पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आगे आने वाले इसी तरीके की वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो पाए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।